उद्गित अग्यार पुर्व बंगालमा आश्वाडी सम्वत 852-853 इस्विशन 766-770 सिर्पूर्मा सिद्ध वल्लव राजा पासे सिर्पूर्णा राजा सिद्ध वल्लव बहुज भावी कता तेमने त्यां सन्यासीन अड़्डा हम्मेशा रहता सवनी ते भाव पुर्वक सेवा करता राणी पन तेनी धर्म भावनामा सदा सहभागी रहती ते समय मा बंगाल मा सन्यासीयो ना जुंड हजार बे हजार ना तोडा मा फरता अना व्रुस्टी अती व्रुस्टी अने पूर्णा तांडव थी पूर्व बंगाल नो घणो खरो भाग आर्थिक दुर्दशा मा हतो आ परिस्थिति ने लई हतियार बंद सन्यासीयो ना टोडा ज्यां जता तयां लूंट चलावता तरास वर्तावता अने जमीनदारो तथा नानी ठकरातोंने तोबा पोकारावता गामडा ना गामडा ताराज करी नाखता लोकोंने तेमनो असह यतरास लागतो सिद्ध वल्लब राजाना शहरमा पण आवा बावाओनी जमात पड़ी हती किटलाक नागा, किटलाक व्यसनी, किटलाक फेली, किटलाक मंत्र अने तंत्र विद्या जाननारा एम, अनेक क्षुद्र देव देवियोंना उपासक आ बावाओनी जो हुकमीनु राज्य, ते समयना बंगालमा प्रवर्थतु हतु तिब्बत, काबुल, अने चीन थी, आ नागा बावानी वनजार उतरियावती तेमने घर कुटुम्ब के गाम न हता एक जग्याए थी बीजी जग्याए, वावा जोडानी जैम फरता, त्रास फेलावता, किटलाकना छोकरा चोरी जता, अने तेने बावा बनावी, पोतानी जमात वधारता चता बावा होवा थी, भोडा वहमी अने बीकन लोको तेमने पूझता सिद्ध वल्लब आ जमातने सन्यासी जानी आवकारता, तेमनी आगता स्वागता करता, स्वादू भोजन जमाडता, अने रोज तेमना दर्शने पन जता बावा ओने आ फावी गयू हतू, तेछी सिर्पूर मा तेमना अड़ा जाजो समय रहता नीलकंठ वर्णीने जोईनेज, राजानू चित्त तेमना प्रत्य खेंचायू तेने आ साधू काईक जुदाज देखाया आटला दिवसो सुधी, तेने आ बावाओनी सेवा करी, परन्तु तेना अंतरमा शान्ती थती नहती नीलकंठ वर्णीना दर्शन थीज, तेनी सर्वे वृत्यो शान्त थेई गई तेने आ अनुभव अध्भूत लागयो नीलकंठ वर्णीनी क्रोश काया मा तेने तप देखायो खाई पीने मस्त थैला बावा वच्चे आवी गयला आ साधू मा तेने साधूताना दर्शन थैया तेने तेमनु सन्मान करियो परन्तु सन्मान के आवकारना नीलकंठ वर्णी भूख्या नहता तेतो राजानों भाव तेना पुर्व संस्कार जोई अहीं तेनू कल्यान करवा आव्या हता राजाने खबर पड़ी के निलकंठ वर्णी तो कोई जग्याय जाजू रहता न थी तेथी तेमने निलकंठ वर्णीने प्रार्थना करी हे वर्णी आप अहीं रहो एवी मारी प्रार्थना छे निलकंठ वर्णी ए तेमनी प्रार्थना स्वीकारी तेमने राजानू कल्यान करवू हतू साथे त्यां जमा थायेला मंत्र तंत्रनी मेली विद्यामा प्रवृत्त बनेला बावाओना उपद्रवनो तेमने नाश करवो हतो राजाये निलकंठ वर्णी ने एकला जानी तेमनी सेवामा पोतानी साथे रहता नैस्ठिक वरतधारी साधू गोपाड दासने राख्या निलकंठ वर्णी नी आरुची हती नैस्ठिक वरतधारी नी सेवाज तेओ स्विकारता गोपाड दास श्रद्धा आने भक्ती थी निलकंठ वर्णी नी सेवामा जोडाई गया बावाओ पोताने सिद्ध कहवरावता हता मंत्रों ना अभीचार थी केटलिक वखत धार्यूं काम करता एटले भोडा लोको तेमने सिद्ध मानी पूझता तेमनों अपराध न थाई जाए तेवी बीक मनमा सदा राखता आवीक शुद्र सिद्धी ना बढ़ थी अभीमान मा राजता सिद्धों ना स्वरूप खुल्ला न पड़े त्यां सुधी लोकोंने तेमनी साची स्थितिनों ख्याल न आवे नीलकंठ वर्णीना उपदेशमा हम्मेशा धर्म ग्नान वैराग्य अने भक्तिना विविद अंगोनु विवरण थतुँझ साधूतो निर्वैरी तथा दयान एक्षमाना गुणों थी भरपूर होआ जोईए नैस्ठिक ब्रह्मचर्य व्रतधारी होआ जोईए भक्तिना भाव थी पोताना स्वरूपने परमात्मामा लीन करी अन्यने ए भाव मा तरबोल करी देनारा होआ जोईए सिद्धियों थी पर होआ जोईए सिद्धियों होआ छता तेने सदा दबावीने केवण मुमुक्षों नी अध्यात्मी कुन्नती माटेज विचर्ता होआ जोईए निलकंठ वर्णीना शब्दोनी धारी असर्थ हती छता कामना पोश्वा माटे लोको आ बावाओनों पीछो छोड़ता नहीं तिव्र विशया सक्ती माथी लोकोंने मुक्त करवा ते काई सहलू कार्य न हतू पण निलकंठ वर्णीनी संकल्प शक्ती माँ अपुर्व बढ़ हतू चोमासानी रुतू न हती छता जर्मर जर्मर वरसाद वरस्तो हतो राजाने तेमनी पासे आवतो जोई बावाओ पोतानी सिद्धी बतावता खुल्लामा ध्यानस्थ दशामा बैसी ने वरसादनी धारा सहन करता हता तेमनी आवी कठीन तपश्चर्या जोई राजाने तेमना प्रत्य मान थेऊ एक वकत निलकंठ वर्णीनी इच्छा थी वावा जोडा साथे मुशरधार वरसाद पड़वा मांडयो आंधी अन्य वरसादनी धारा थी बचवा बधा बावाओ कोई घरनों के कोई जाडनों सहारों शोध्वा आमतेम दोडवा लागया परन्तु निलकंठ वर्णी ते समय अंतर वृत्ती करीने ध्यानस्थ अवस्थामा बैठा हता वरसाद थी भींजायला निलकंठ वर्णीना शरीर उपर वावा जोडा थी उडेली धूलु चोंटी गई हती दूर थी बावाओ आ ताल जोता हता अने निलकंठ वर्णीनी परिस्थिती जोई मनमा ने मनमा मलकाता हता वरसाद बंद थयो वावा जोडू पन शांत पड़ी गयू सव बावा बहार निकलया आ परिस्थिती मा बावानू तथा शरी निलकंठ वर्णीनू शू थयू हशे ते जोवा माटे सिद्ध वल्लब राजा जारे एहीं आवया त्यारे तेमने बावाओने जाड के घरनी ओथ नीचे थी बाहर आवता जोया परन्तु निलकंठ वर्णी ने तेया जोया नहीं एटले मनमा खुब दास थे गया सेवक गोपारदास पन पासे नहता ग्राम जनो पन धीरे धीरे तेया आववा लागया एटला मा निलकंठ वर्णी नी इच्छा थी फरी जोरदार वर्साद पड़यो राजा तथा तेना अनूचरो एधारा थी बचवा बाजुमा तेमना बंगला मा दोड़ी गया बावाओ पन दोड़या थोड़ी वारे वर्साद बंध थेयो आ वर्साद थी निलकंठ वर्णी ना शरीर उपर कादव चड़ी गयो हतो ते धोआए गयो अने निलकंठ वर्णी ना दर्शन सवने थया सवने आनंद थेयो सिद्ध वल्लब राजा ने वर्णी नी देहाती ते स्थिती जोई खूब भाव थेओ तेओ निलकंट वर्णी पासे आवया तेम ने जगाडवा लागया परन्तु निलकंट वर्णी तो हजु अंतर रुत्ति करी पोताना स्वरूप माज स्थीर हता तेथी तेओ यंत्रवत उठ्या तेम ने स्नान कराव्यू पची पलंग उपर गादलू नाखी ने ते उपर सुवार्या राजा पोतेज तेमनी परिचर्यामा मंडी पड्या निलकंट वर्णी ने सगडी थी ताप अपवा मांड्या आथी बीजा बावाओने बड़त्रा थवा मांडी वर्सादने बावा जोडामा निलकंट वर्णी नो नाश थेई गयो हशे तेवी तेमनी धार्णा हती उल्टू तेमनी समाधिस्थ सिद्ध स्थितीनी आ प्रसंग थी राजा तथा तेमनी साथे आवेला सर्वेने प्रतीती थाई आ बावाओ इर्शानी आगमा बड़वा लागया थोड़ी वारे निलकंट वर्णी जागरत थाया तेमने राजाने तथा तेमना अनुचरो ने आजू बाजू उभेला जोई आश्चर्य थी पूछिऊ अबधू शूं थेई रहूं छे एटलू कहीने तेमने कहिऊ तमो बधाज अहीं एक्ठा थाया छो पन पेला सिद्धोनी खबर काड़ी एम कहीने तेमने कहिऊ मैं तो हिम गिरी मा रहीने तप करिऊँ छे पुलहा श्रम मा मेगनी धारा सहन करी छे एटले मने तो देहाध्यास छेज नहीं परन्तु पेला सिद्धोनी तपास करो तेमने कोई सार्वारनी जरूर होई तो तेमनी पासे जाओ त्यारे राजाना अनुचरोय कह्यूं तेतो बधा सलामत छे जाड़नों के घरनों आश्रेलै तेमनी सिद्धाईनी सिद्धी छती करी दिधी छे निलकंठ वर्णी आ सांबली हसया आ प्रसंग थी शीत अने उश्ण थी पर आ सिद्धो हता तेवी तेमनी पोकल वातोनू पोत प्रकाशु बोड़ा अने ममुक्षु राजाने देहातीत स्थितीनों ख्यालावयो आवा दंभियो प्रत्य पन वर्णी ने अंतरमा जे कूनी ल जागनी हती तेथी राजाने निलकंठ वर्णी महान लागया राजाना अंतरमा तेमना प्रत्य वधुने वधु अनुराग थवा लागयो वर्णी प्रत्यना तेना भाव थी तेना अंतरमा ची रजोगुनना भाव थी प्रवर्तती मलिन्ता दूर थेई शुद्ध अंतह कर तेना ग्नान चक्षु खोल्या अने निलकंठ वर्णी मा तेने नारायन देखाया निलकंठ वर्णी प्रत्यनो राजानो अनुराग धीरे धीरे भक्तीमा परिणम्वा लागयो आटलो नानकडो बाल हजुतो जेने मुछनो दोरोपन फुट्यो नहतो ते राजानो प्रितिप पात्र बने राजा तेनी भक्ती करे आ बदू वेरागियोंने खुंचियो इर्शानो अगनी तेमने बालवा लागयो तेमने मारी नाखवा मलीन मंत्रों नी साधना थी निलकंठ वर्णी उपर तेमने एवो अभिचार प्रयोग करेो मंत्रेला आडदना दाना तेमना उपर तेमने नाख्या परिंतु निलकंठ वर्णी नी उपर तो तेनी कहीं जसर न थेई एटले बावाव वधारे बढ़वा लागया छेवटे तेमनी सेवामा रहता साधू गोपालदास उपर तेमने आ प्रयोग करेो गोपालदास तरतज मुर्चित थेई भूमी पर ढड़ी पड़ेो राजाने आ वातनी खबर पड़ी अने तरत अज तेमना सेवकोंने लईने तेमने गोपालदास नी स्थिती जोई बीक लागी तेमने कहीं आ विचाराने साजो करो तेने उठाडो तमेजे प्रयोग करेो छे ते तमेज वाडी शक्षो परन्तु तेमने तो परिण निहाड वी हती तेमने राजाने कहीं तमें जेनी भक्ती करो छो ते वर्णी ने कहो गोपालदास तो तेमना सेवक छे नाना थेईने पूजावना कोड जागया छे ते हवे शक्ती होई तो तेने बेठो करे राजा तरत ज समझी गया के गोपालदास उपर आ अभीचार प् तेवो तेमनो आश्य छे परन्तु आ प्रसंग जीवाजोडी करवानो नहतो गोपालदास ना जीवननो प्रश्न हतो तेवो तरत ज ध्यानस्थ वर्णी पासे आवया अने हाथ जोडीने तेमने कहीं प्रभू गोपालदास आ बावाओना अभीचार प्रयोग नो भोग बन तेमने मुर्चावश पड़यो छे तेने कृपाकरीने आपज जीवाडी शक्षो वर्णी जाग्या अने तरत ज गोपालदास पासे आवया तेमने पन गोपालदास नी स्थिती गंभीर लागी मलीन मंत्रो ना प्रयोग थी भोडा मानसोंने डराववा अ वेरागियो खरेखर बेरागी हता संसार नो तेमने बाहिय द्रस्टिये त्याग करयो हतो भगवा वस्त्रो पेरय हता परंतु संसार ना विशयोनी लोलूपता थी तेमना अंतर भगवारंगे रंगाया न हता ते समय मा बंगाल मा तांत्रीको अने मांत्रीको नू जोर हतू एटलूज नहीं, सारा भारत मा आवी जमात नो त्रास हतो वेश भूशा अने टीला टपका थी त्यागी जेवा देखाता आ जमात ना साधुओ पोता ना पुष्ट शरीर थी लोको मा त्रास वर्तावता ब्रह्मचारी होवानो दावो करनार आ जमात ना सब्भ्यो व्यभिचारी हता त्यागना अश्रमने तेओ कलंक रूप हता आ सन्या सियोना बाहिय आडंबर अने तेमना कलुशित आचार थी तेओ पोतेज समग्र त्यागी वर्ग प्रत्य तिरसकारनी लागनी उत्पन्न कराववा मा अने समाज मा नास्तिकता प्रवर्ताववा मा जवाबदार बन्या हता निलकंठ वर्णिये गोपाड़ दासना कानमा कृष्ण मंत्र कहयो अने थोड़ी वार मा गोपाड़ दास अभिचारनी व्यथाथी मुक्त थेई गयो तेने आखो उगाड़ी ने सामे निलकंठ वर्णिने जोया तरतज तेने हाथ जोड़ी दिधा निलकंठ वर्णिये तेने धीरे रहीने उठाड़ियो अने तेना आखा शरीरे हाथ फेरवियो तप, ब्रह्मचर्य, भक्ती अने धर्मनी प्रबळता एटली अपूर्व छे के निलकंठ वर्णिना स्पर्ष मात्र थी गोपाड़ दासनी समग्र व्यथा तड़ी गई दूर थी आ बधू जोता बावाओ, पोताना अभिचार प्रयोग नी निश्फरता थी दिग्मुट बनी गया तेमाना केटलाक निलकंठ वर्णि पासे आव्या तेओ कदाच निलकंठ वर्णिनी शर्णागती स्विकारे, ते बीके बीजा बावाओ ये तेमना उपर अभिचार प्रयोग करियो, तेमनी आवी वैर व्रुत्ती जोईने, आ बावाओ ये तेमना उपर सामो प्रयोग करियो आम एकज जमातनी बे टोडीना सभ्यो, साम सामा अभिचार प्रयोगनी असर्थी धर्णी उपर ढड़ी पडिया मोडा माची फिणी निकलवा लागया, केटलाक ने लोहीनी उल्टियो पन थवा लागी वर्नी जानता हता, के जीव अवडा आचरण नोज होई छे तेमाई आतो भेख, खीजे तो खाल उतारी नाखे तेमने आ भेखने सवले मार्गे चड़ावा हता मंत्र, जंत्र, मूठ, दोरा, धागा आ बधानी नागचूड माथी तेमने छोड़ावी समाजमा साचो धर्म, भक्तिभाव प्रवर्ताववो हतो मलीन देव देवियोना मंत्र नुबल, परमात्माना मंत्र आगल कोई कामनू न थी ते समझाववा, वर्णी मुर्चित थहला बावाव पासे आवया नीचा नवीने तेमना कानमा तेमने क्रुष्ण मंत्र नो जाप करयो अने तेनी असर तरतज थै मुर्चित थहला बावाव एक पची एक उठवा लागया अपार शक्ति आगल तेमनी मंत्र शक्तिनो रास थयो तेथी निलकंठ वर्णीनू प्रभुत्व तेमने समझायो सव तेमना पगमा पड़ी गया निलकंठ वर्णीय तेमने कहिँ प्रभु भक्ति करी तमारू कल्यान करवातामे संसार नो त्याग करयो परन्तु ते ध्ये पड़तु मूकीने आवी मलीन विद्यानों आश्रोलै लोकोने त्रास आपो छो तो तेमा तो उल्टू तमारू पतन थाई छे आ खोटो रस्तो छे ते छोडीने तमारा धर्ममा रहिने क्रश्णनी भक्ती करो तमारू सद्वर्तन लोकोने धार्मिक बनाव शे तमारामा अधर्म जोशे तो लोको नास्तिक थशे निलकंठ वर्णीना शब्दो तेमना अंतर्मा सोंसरा उतरी गया पोताना अधह पतननों ख्यालावी गयो निलकंठ वर्णीना प्रसंग थी बंगालना बावानी एक जमात्तो आरिते सन्मार्गे वड़ी सिद्ध बल्लब राजा निलकंठ वर्णीना अध्भूत व्यक्तित्व थी प्रभावित थे गया हता निलकंठ वर्णीमा तेमने साधनानी पराकास्था जोई ते स्वयम भगवान हता के भगवाननी विभूती हता ते विचारनी गूँच मा ते अटवाई गया तेने निलकंठ वर्णी पासे पुषकर धन, सुन्दर वस्त्रों अने अलंकारों नो गंज खड़क्यो निलकंठ वर्णी ते जोई हसया तेमने कहिँ, त्यागी ने कोई दिवस आ प्रकार्नी भेटो न आपवी त्याग मा ते दूशन रूप छे छता भेट आपवानी छा होई, तो पोतानू मन सोंपी देवू साचा त्यागी हशे, तो जगत थी वासित थैला मनमा थी जगत काडी तेमा भगवान प्रगट करी देशे, त्यागी नो ए धर्म छे, एक अर्तव्य छे सिद्ध वल्लब राजाने आउँ कहनारा कोई मल्या न हता तेने बंगाल मा त्रास वर्तावता साधू ओ जोया हता बाला ने त्रिशोड नी अणिये पैसा पड़ावता जोया हता भांग ने दारूना नशामा चक्चूर बनी अशलील भाशानो वर्साद वर्सावता जोया हता तेमने निलकंठ वर्णी मा साची साधूता देखाई, प्रभूता देखाई तेमने लाग्यू के वर्णी जो पोताना देश मा रहे तो धर्म ने समाज बनने ने दूशन रूप बनेली आवी जमातो नाबुद थाई जाई लोकों मा अग्नान हतू, अंद श्रद्धा हती, धर्म गेल छा हती, भीरूता हती तेथी ज तो आवी जमातो पोशाती, वर्णी आ बधा दूशनों नो एक सामटो नाश करी नाखी शके, तेवी तेमनी प्रतिभाहती वर्णी ना विचार मा राजा स्थीर थे गया, वर्णी ये तेमने जगाड़या, त्यारे तेमनी आखमा आसू हता वर्णी ये कहिँ, समय घणो थेई गयो छे, हवे तमे तमारा महलमा जाओ, सिद्ध वल्लब त्यां थी निकड़या, पन निलकंट वर्णी नी मोर्ती, तेमना अंतरमा उतरी गई निलकंट वर्णी ना प्रसंग थी राजाना ग्नान चक्षु खुली गया, तेथी तेने तेमना समागमनी भूख जागी, ते रोज निलकंट वर्णी पासे जवा लागया, निलकंट वर्णी ने पन तेनूज काम हतु, आ एक अज मुमुक्षु माटे तेमने बंगाल मा सि सिद्धि करता, अने शट चक्रमा गती करवा करता पन भक्तिमार्ग स्रेष्ठ छे, प्रपत्ती केवल शर्णा गतीनी भावनाथी जी सिद्ध थाई छे, निलकंट वर्णी ये तेमना उपर चमतकार कर्यो करुणा द्रस्टीरे देखी वानजवाळे आरसामा तेलंगण थी एक विद्वान ब्रामन यात्रा करतो करतो सिर्पूर आवी चड़ेओ, तेनी साथे तेना स्त्री पुत्रपन हता, तेनी विद्वता थी राजा प्रसन्न थया, तेने राजाये पुषकड धन, धान्य वस दानमा आप्या, छता पंडितनी लालसा पुर्ण न थै, त्रुप्तीनु भाव तेना मोपर न देखायो, एटले राजाये तेने दानमा हाथी, तथा काल पुरुषापयो, हाथी तो राज दरबारे शोभे, छता तेने आ भेट स्विकारी, तेथी तेनु अंतहकरण मलीन थै गयो, रजोगुण अने तमोगुण ना भाव तेना समग्र शरीर मा व्यापी गया, तेनु ब्रम्मग्नान स्रवी गयो, काल पुरुष्णु दान लेवानो तेनु अधिकार नस्ट थै गयो, काल पुरुष्णु दान ग्रहन करवा थी, तेनु आखु शरीर शाम गयो, तेना शरीर नु आवु रुपांतर थैलु जोई, तेनी स्त्रीने आश्चर्य थयू, राजा तथा राज दर्बारियो पन, विप्रना श्याम पड़ी गयेला शरीर थी आश्चर्य पाम्या, गुण ना भाव वाणी अने आख द्वारा जणायावीना रहताज न थी विप्रनी आखमा मद जणायो, वाणी मा करकशता देखावा लागी, सवना उपालंभनू ते कारण बनी गवो, राजाय तेमने आदरपुर्वक राज दर्बार मा थी रजा आपी, हाथी उपर चड़ीने पोतानी मोटाईनू मिथ्या प्रदर्शन करनार आ विप्रने, र आज मार्गना रस्ता उपर थी आरी ते जतो जोई सव हस्वा लागया, तेनी स्त्री अने पुत्रों तो चालता जहता, एक आएक तेने तेना शाम थहेला वर्णनों ख्यालावयो, ते थी ते मुझायो, दूर थी तेने निलकंट वर्णीने जोया, एकदम तेने हाथी जु निलकंट वर्णीने आ पंडितनी दया आवी, तेमने कहिऊं, विप्र, दानना अधिकारी ब्राम्मनों छे, ते खरूं, विद्याना मुल्य राजा चुकुवे, ते पन साचूं, परन्तु तेमा त्रुष्णाना अतिरेके तमारी व्रुत्तियों मलीन करी दिधी छे, ब्र रडवा लागयो, तेने कहिऊं, महराज, साचूं छे, तुरुष्णाने लिधेज मारी विद्वतानू, ब्राम्मनत्वनू ओजस ओसरी गयू छे, आप मारा उपर कुरूपा करो, शर्णा गतनी सार लेवी, ते भगवान अने संतनो धर्म छे, नीलकंट वर्णीये तेना तरफ करूना द्रस्टी थी जोयू, जाने संजीवनी प्राप्त थाई होय, तेम तेनू अंतह करण स्वच्छ थाई गयू, शरीर उपरनी शामता चाली गयी, अने विप्रे, पोतानो असल श्वेत्वान प्राप्त करीली धो, सिद्ध वल्लब राजाने निलकंट वर्णी प्रत्य अपार हेत थाई गयू, निलकंट वर्णी ना प्रसंग थी, तेनी व्रुत्तियों अंतर्मुख थाई गयी हती, योग साधना विना, ते समाधीना सुखनो अनुभव करवा लागयो, निलकंट वर्णी ये ब्राम्मन नू दुख तालिव, त्यार्थी आ हेत भक्त परिणम्यू, निलकंट वर्णी ने तो त्याथी निकली जवू हतू, परन्तु राजाने हजू, पोताना स्वरूपनू यथार्थ ग्नान करावू हतू, निलकंट वर्णी नो आ संकल्प हतो, तेथी सिद्ध वल्लब, तेमनू सानिध्य कदी छोड़ी शक्ता नहीं, आव तेने तरत निलकंट वर्णी ना स्वरूप माथी दिव्य प्रकाश नी करतो देखायो, ते प्रकाश नी मध्यमा, प्रकाश मै सिहासन उपर, निलकंट वर्णी नी किशोर घनशाम मुर्ती ना तेने दर्शन थया, तेमनी समी पे अक्षर अने अक्षर मुक्तो बेठा हता, राजाने तेजनु व्यापक पणू समग्र पणे देखायू प्रुथ्वी के कोई ब्रह्मांडों देखाया ज नहीं चिदाकाश ब्रह्मांडों नी अडखे पडखे उँचे नीचे अने माही छवाई रहिव हतू अधोर्द्व अने प्रमान रहीत सर्वती पर दिव्य अक्षरधाम मां सर्व अवतारों युद्पत्ती अने लई पन जे स्वरूप मां थाई छे ते सर्वोपरी पुर्षोत्तम नारायन नीलकंठ वर्नी स्वरूपे तेने जोया श्रिक्रश ने कृपा करी अर्जुनने पोताना विश्व स्वरूपनु दर्शन कराविऊं छता ए स्थितीमा पन पोताना देह भावना आवरण थी अर्जुनने ते स्वरूपनी विशार्ता अने भयं करता जोय बीक लागी एटले तेना प्राणनी गती प्रक्रूती थी पर जैशकी नहती तेथी ज प्रक्रूती ना सहजेवा भाव थी तेमने कहवूँ पडियू प्रव्यथितास्त थाहम परन्तु अहीं सिद्ध वल्लव राजाना प्राण नीलकंठ वर्नी नी कृपा थी प्रक्रुति थी पर रदया काश रुपी चिदाकाश मा बिराजेल पुर्षोत तमना स्वरुप मा लीन थई गया हता तेथी अनन्त ब्रह्मांडों ने आवरी रहेलू अक्षरधाम अने ते धामना पतीना दर्शनते करी शक्या राजाना अत्यंत भाव थी श्री निलकंठ महाप्रभु त्या रहा थोड़ा समय पछी तेमने त्यांथी निकलवानी तैयारी करी सिद्ध वल्लब राजाने निलकंठ वर्णी हवे विदाई लेशे तेनू दुख थयू तेने घणी प्रार्थना करी परन्तु निलकंठ वर्णी है कहिँ अहिनू मारू कार्य पुरू थयू छे हवे जवूंज जोईये तमेया मुर्ती रदैमा राक्षो तोहुं सदा तमारी समीप छू बधा सिद्धो पन तेमनी साथे जवा तैयार थया शहर मा लोकोंने जान थेई तेओ निलकंठ वर्णी माटे काईने काई वस्तू भेट लावया राजाना अनूचरो पन भेट लावया राज दर्बार मा थी पन अनेक सामगरीयो आवी ते बधीज निलकंठ वर्णी समक्ष मूकी राजा तथा प्रजाना भाव थी निलकंठ वर्णीय तेमा थी थोड़ू अंगिकार करियू पची त्यां थी विदाई लिधी दूर सुधी सव वड़ाववा गया पची निलकंठ वर्णीय सव ने आग्रह करी पाछावाडया अने पोते सिद्धों नी साथे आशाडी सम्वत 853 नो अन्नकूटोच सव अने कार्ती की पुनम करी त्यां थी चाली निक्रया सदा एका की फरवानी रूचीवाडा वर्णी ने सिद्धों नो साथ सांपड़ियो ते ओ असंगी हता छता पोता ना संबंध थी आशिद्धों मा साचा सादू जीवन ना बीज ववाई एज एक हेतू तेमनो साथ राखवामा होतो सगन वननी जाडी मा नर राक्षसो वस्ता हता मानस नो तें पगरव न होतो तेथी क्वचित त्याथी पसार्थता कोई मनुष्यनी गंधावता आ नर राक्षसो तेने छोडता नहीं अने लांबा वधेला हाथ न नक्थी तेमने चीरीने खाई जता सिद्धोंने क्वचित तेओ देखाता आ बावाओने तो निलकंठ वर्णीनो साथ हतो तेथी तेओ निर्भई हता किटलाक दिवसो नी मजल पछी निलकंठ वर्णी परशुराम कुंड पधार्या परशुराम कुंड मा हिमालय तरफ पुर्व उत्तर सीमाना पर्वतनी तडेटी मा परशुराम कुंड छे त्यां वर्णीराट सिद्धोना मंड़ साथे आव्या ते कुंड मा तेमने तथा सिद्धोय स्नान कर्यू मात्रु हत्याना पाप थी दूशित थैला परशुरामने पाप मुक्त थवा माटे जमद अगनी ये ब्रह्मकुंड मा शनान करवानी आगना करी पितानी आगना थी परशुरा में अहीं सनान करियू एतले सर्व पाप थी ते मुक्त थ trainings गया आ कुंडनों आओ महिमा जानी परशुरा में आ ब्रह्मकुंडनु पानी विश्वना कल्यान माटे वहतु मूकुआ त्यां पोतानी पर्शु मारी औने त्यां थी तेनी धारा वहती थेई आ धारा ब्रह्म पुत्रना नामे उडखानी त्यां थी प्रवाह रूपे वहती थेई ने ते लोहित सरोवर्मा स्थीर थेई गई फरी परशुरामे फरसी मारी अने ते धाराने वहती करी ते धाराये प्रुथ्वीने जा स्पर्श कर्यो ते स्थडज परशुराम कुंड आजे तो ते कुंड ब्रह्म पुत्रमा लुक्त थे गवो छे कामक्षी तिर्थमा निलकंठ वर्णी त्याथी पुर्वतरफ कामक्षी देवीना स्थान उपर आशाडी सम्वत 853 ना कार्तिक मा आव्या कामक्षी देवीनु मंदेर तो परवत उपर छे परन्तु निलकंठ वर्णी अने तेमना साथी ओए ब्रह्म पुत्र नदीना किनारे फूल वाडीमा उतारो कर्यो अहीं बावाओनी जमातोंने वन माग्या सिधा मल्या हता तेथी निलकंठ वर्णीनी साथे आवेला सिध्धोंने पन पकवानना सिधा मल्या लोहीना प्रतेक रूप कंकुनी आड करीने रंगेला कपालवाला त्रिशूल धारी जय अंबे, जय भवानी, जय कालीनी घोशना करता लोहीनी तरती आँखोवाला, किटलाक नागा, किटलाक अर्ध बढ़ेला कास्टनी जैम धूंधवाता दारू मासना भक्षन थी गंधाता मोवाला, आ बावाओना जूंड त्यां आव्यज जता हता केवल दर्शन थी ज अंतरमा त्रा सित्पन्न थाई, एवा आ बावाओनी अडफेटमा आउनार, पछी शोध्या जडता नहीं, एवो एमनो वेग हतो धर्णी द्रूजावे एवी तेमनी चाल हती, अग्नान प्रजा आ बावाओनी नागचूड मा फसायली हती, साचुन शोध्वानू के समझवानू भानते भुली गई हती वहे मने बीक थी, सव मूंगा प्राणी नी जेम, यंत्रवत तेमने अनुसरता हता, निलकंठ वर्णिये आ जोयूं दया अने करुणा थी भरपूर तेमनू अंतर, वहे मने अंध श्रद्धाना पाश्मा फसायल, आ भोली प्रजानी दुर्गती जोई द्रवी गईूं अने शुद्ध सत्संग आगळ मलीन विद्यानू कोई बढ़ नहतू, वहे मों ओसरी जता, अने अंध श्रद्धाना बंधनों पन धीला पड़ी जता, तेमने आ वात सवने समझाववी हती, तेमनों संकल्प द्रढ हतो कामाक्षी देवीना दर्शने आउता भाविक जनो, निलकंठ वर्णीने दूर्थी जोई तेमना प्रत्य आकर्शाया दीरे दीरे मंदिरना प्रांगण मा निलकंठ वर्णी पासे सव जमा थवा लागया एक नानकडा किशोर निया दिव्य शक्तिये जादू करयो पेटना उंडा खाडा थी, भुखना दुखनो त्रास वेटता, किटलाक नवस्त्रा, किटलाक जिर्ण वस्त्र थी आच्छा दित, कंगाल ने क्रोश आ भोडा भाविको नी आवी दशा, सिद्धोना जूंडना त्रास थी थई हती तेमनी पासे थी अनाज, वस्त्रो, नाणा तेओ बढ़ जवरिथी पड़ावता, नीलकंठ वर्णी ने तेमनी आ दशा जोई दया आवी, धीरे धीरे सव तेमनी पासे जमा थी गया देवी ने छोडी ने, पोतानी अवगना करी ने आ तोडा ने एक नानकडा किशोर पासे जमा थायेलू जोई, बावाओ गुस्से थेई गया तेमने पोतानू हड़हडतू अपमान थतू लागियू, अमे त्यागी, अमे भगवाधारी, अमे सिद्ध, अमारी उपेक्षा करी ने, आ लोको आ छोकरा पासे जमा थाये क्रोधागनी थी तेमनू अंतर बढ़वा लागियू, परन्तू अहीं तो भावीकोनू जब्बर तोडू जमा थायू हतू, तेओ त्या धस्या, तोडा वच्चे बेठेला निलकंठ वर्णीना सवम्य स्वरूपने तेमने जोयू, तेमना अंतरमा एक प्रकारनी बीक निलकंठ वर्णीनी अप्रतीम प्रतिभा, साधूतानी अपूर्व जलक, अहिंसा अने ब्रह्मचर्य धर्मना पालननी साधुओ माटेनी आवश्चक्तानो उपदेश, आ बधानी आ सिद्धो उपर विपरीत असर थाई, ते सिद्धोनी जमात ने निलकंठ वर्णीनू श चस्व दिवसे दिवसे ओचू थतुं जशे, तेथी तेमने पासेना गामना कालीभक्त पिबैक ने उश्केर्यों। दारूमा सदा चक्चूर रहतो, मास भक्षन थी मदमस्त बनेलो, मानसनी खोपरीनी माडा गडामा पहरी, त्रिशूड धारी पिबैक जे गाममा प्रवेश्टो, ते गामना लोको त्रास पामीने तेना शिश्य बनी जता। किटलाक हठीला सिद्धो, जे तेना अभीचार प्रयोग ने दाद न आपता, तेमनी सामेक शुद्र देव देवियोंने ते मोकल तो, अने ए रिते पाण तेमने वश करी लेतो। पिबेक ने आ नाना देखाता निलकंट वर्णीने मात करवाना कोड जा गया। कामाक्षी देविना दर्शन करी निलकंट वर्णी पोताने स्थाने फुलवाडी मा आवी गया। अहीं एक जाड निचे बैसीने निलकंट वर्णी तेमनी साथे आवेला सिद्धोंने उपदेश करता हता। ते समये पिबेक तेना शिश्यों अने शिश्याओने लईने त्यां आव्यो। वैश्नव मतने अनुसरेला ब्रह्मन जातीना भक्तने कउल, शाक्त अने वाम मार्गियोंनों प्रसंग थयो। ते प्रसंग थीज तेनी बधी सात्विक्ता हनाई गई। तेने कउल मतना शास्त्रोंनों अभ्यास करयो। तेमा प्रतीती थाई। अन्तरमा विशाई भोगनों अव्यक्त राग ते शास्त्रोंना वचनों थी जागरत थयो। मास दारू अने व्यभीचारना फंदामा ते फसायो। तेनी विशाई भोगनी लालसा वधुने वधु प्रदीप्त थती गई। अने ते थी मंत्र जंत्रनी मेली विध्यानों आशरो लई। क्षुद्र देव देवियोंनी उपासना थी सिद्ध बनवानी साधना तेने आधरी। तेने शक्ती मलती गई। सिद्धी पन मलती गई। अने अहंकार पन वधतो गयो। सवने वश करी शिश्यों बनावी ते गुरू थैई पड़े। भोड़ा वहमी अने बीकण मानसों मा त्रास वर्तावी तेने शिश्य मंडल जमा करी। आजे तेने आ निलकंठ ने वर्णी ने मात करी तेनी साथे फर्ता सिद्धों ने पोताना शिश्यों बनावानों एक बीजा साथे अथडाता अशलील चेस्टा करता सुरापान करता न समझाई तेवा ओम हृम हृम ना मंत्रों बोलता सुरापान थी लाल बनेली आँखो थी सवने डारता ते आवी पहुँचिया। निलकंठ वर्णी नी आजुबाजु बैठेली बावाओनी जमात पन प पथी क्रुश बनेला शरीर मा एवूते शुँँ हतू के ते मात न थाई। निलकंठ वर्णी ना शान्त मुखमुद्रा थी आसपास बैठेला सिद्धों ने कहिऊ। तमे जराई डर्शो नहीं। मारी वात साम्भ़ो अने तेना तरफ नजर पन नाक्षो नहीं। ते ओ उठी ने चालवा नी तैयारी करता हता ते जोई नेलकंठ वर्णी ये तेमने फरी कहिऊ। तमे केम चालवा मांडया। आवा तामसी मलीन देव देवियो ना उपासक्ती केम बीवो छो। परब्रह्म परमात्मानी काल शक्ति विना आ ब्रह्मांड मा कोई कोई ने मा खमुद्रा थी पिबेक ने पोतानी विडंबना थती लागी। तेने कहिऊ। छोकरा तुँ बालक छे। मारो प्रताप ते जोयो नथी। ए साम्भली नीलकंठ वर्णी हस्या। आजु बाजुना टोडाये नीलकंठ वर्णी ने कहिऊ। वर्णी मंत्र विद्यानों आ सिद्ध आजे तमने बाली ने खाक करी देशे। नीलकंठ वर्णी ये तरतज कहिऊ। परमात्मा सिवाई कोई कालने आगना करी शक्ति न थी। ए सिद्धने पोतानों प्रयोग एकदम सुकाई गयो तेना पांदडा नीचे खरी पड़या अने तेमा थी धुमाडों निकणवा लागयो। नीलकंठ वर्णी नी साथेना बावाओ आ जोई गभराया। तेओ त्यां थी उठवा लागया। नीलकंठ वर्णी ने तेमनी दया आवी। तेमने कहिऊ। तमे केम बियो छो। पहला मारा उपर ते तेनों प्रयोग करे मने काई थाई तो पछी तमे उठीने जजो। आ साम्बली पिबैक वधू उग्र बन्यो। तेने ते दाना नीलकंठ वर्णी उपर नाख्या। आश्चर यथी सव जोई रहा। नीलकंठ वर्णी ने काई थयू न करवू होई ते बोल्या सिवाई करवा मांड। तारा काड भहिरव के बटू कवीर मने काई करी शके तेम न थी। पिबैक ने आ साम्बली आश्चर यथयू। तेने तरते ज काड भहिरवने बोलावया। पन ते वर्णी पासे जई शक्या नहीं। बटू कवीर आवया। ते पन त्या स्थीर थई गया। अने पाचा वडता ते पिबैक ने जवडगया। तेने जमीन उपर पछाड़यो। पिबैक ना मोडा माथी लोही निकडवा लागय। आप पराभव थी ते वधू उग्रब बनयो। तेना गात्र धीला बनी गया हता। छता ते हनुमान वीरनी आराधना करी हनुमान जी आवया। वरनी समक्ष गया अने तेमने नमस्कार करी तेमने पिबैक ने लात मारी। तेना माथा उपर मुस्टी प्रहार करयो। तेना मोमाथी लोही निकडवा लागय। नाडी धीमी पड़ी गई। ते मुर्छा वश थईने त पड़ी रहो पिबैक नी आवी करून दशा जोई तेना संबंधियो निलकंठ वर्णी पासे आवया तेमनी स्तुती करी निलकंठ वर्णी ये दया करी तेओ पिबैक पासे गया अने तेना कानमा क्रुष्ण मंत्र कहो थोड़ी वारे पिबैक स्वस्थ थयो तेनू अभिमान गवायू हतु तेने जानियू के निलकंठ वर्णी नी दयाथी जिते जीवतो रहो छे ते उठ्यो अने निलकंठ वर्णी ना चरण मा पड़ी गवो ते रात्रे तेने फरी साधना आदरी गवायला अभिमाने तेने उशकेरियो तेने काल भहिरवने आराध्या भहिरव मारी कोई शक्तिया वर्णी आगल काम्याब न निवडी हवे तमारेज मारी लाज राखवानी छे भहिरव आ साम्बडी हस्या तेमने कहिूं जे कालना पन काल छे ते आ साक्षात श्रीहरीने मारवाना कोड तने जाग्या अने ते पन अमारा जिवा क्षुद्र सेवको तारू कल्यान इचतो हो तो तेमने पगे पड़ी जा तेमनू शर्णू लईले अनेक जन्मना चक्रावामा भ्रमन करवानू दुर्भाग्य मटी जोशे आ साम्बली पिबेकनी सान ठेकाने आवी बीजे दिवसे सवारेते स्नान करी स्वच्छ सफेद वस्त्रो पहरी नीलक नीलकंठ वर्णी पासे आवयो तेमने सास्टांग दंडवत करया तेमना चरण पकड़ी लिधा तेनी आखो मां थी आशुनी धारा चाली निलकंठ वर्णी ना चरण एधारा थी भींजाया ते चरणनी भीनी रजलै पिबेके माथे चड़ावी निलकंठ वर्णिये तेने कहिँ पिबेक जे सिद्ध होई छे ते कोई ने डरावता नथी जे परमात्मानी खोजमा निकड़ेला होई छे ते कोई थी डरता नथी तारी मंत्र शक्ती ने मारी परमात्म शक्तिय भस्मसात करी नाखी पांच जन्य शंक ना घोश जेवा निलकंठ वर्णी ना शब्दो तेना अंतर्मा उतरी गया निलकंठ वर्णी नुँ सानिध्य तेने दुहसह लाग्यू तेमनी आखोनो सवम्य प्रकाश पिबेक ने नाथवानो तेमनो द्रड संकल्प पिबेक नी आजु बाजु जाने दिव्य चक्रनी गती समान फरवा लाग्यो निलकंठ वर्णी नी आ सवम्य शक्तिय पिबेक ना अहंकार नो रास कर्यो तेनी विद्या अहीं काम्याब न निवडी ते बोली शक्यो नहीं नीचु जोई रहो तेना शिश्यों न नवाई लागी अजे ये गणाता असिद्ध अ छोक्रा पासे कें शियार जेवा बनी गया निलकंठ वर्णी उपर तेमना कोईनी आखो मीट मांडि शक्यों नहीं पिबेके निलकंठ वर्णीना चरणनो फरीस पर्ष कर्यो निलकंठ वर्णीना अशिर्वाद थी तेना अंतरमा थी तामसी वृत्तियों बाहर निकळवा लागी तेना पुर्व जीवननी तेने स्मृती थै क्या ते आगणनो वैश्णवी ब्रह्मन अने क्या आजनो आसूरी पिबहिक निलकंठ वर्णीना चरण कमणने अश्रुनो भीशेक करी तेने तेना पाप धोया पवित्र बनेला अंतह करणे तेना ग्नान चक्षु खोल्या निलकंठ वर्णीमा तेने साक्षात विश्णूना दर्शन थया निलकंठ वर्णीना आलप संबंध थी पिबहिकनु रुपांतर थैई गयू पिबहिकना पुरुव जीवनमा प्रभु पामवानी तिव्र जिग्नासा हती तेथी निलकंठ वर्णी तेने शोधता शोधता कामाक्षी क्षेत्रमा आव्या हता ते साथे सहजे सहजे पन जहमने तेमना दर्शन करया नमस्कार करया के सेवा करवानों लाहवो लिधो ते सवने नीलकंट वर्णिये द्रग दिक्षा आपी आशिर्वाद आप्या नीलकंट वर्णिये पिवेक ने उठाड़ेो तेने माथे हाथ फेरवता कहिँ मुंडन करावी हवे थी वैश्णवी तिलक करजो भगवत गीतानों पाठ करजो अने विश्णोंनू पूजन करजो अन्यने आपनू स्वरूप बिहामणू लागे तेवो वेश धारण न करवो साधा वस्त्रों पहरी सदा सौम्य स्वरूप राखू पिबेएक हजूपन निलकंट वर्णी सामू जोई शक्तो नहतो छता निलकंट वर्णी नी मुर्ती तेना अंतर्मा स्थीर थाई गई हती ते नीची द्रस्टी करी अंतर्मा रहेली निलकंट वर्णी नी मुर्ती ने जाने निरक्तो होई तेम तेमना आ शब्दो साम्भड तो उभोज रहो पची निलकंठ वर्णिये तेने हलावी न कहिँ हवे पधारो पुर्वे जन्मनु ग्नान जे मग्नान थी विसरी गया छो तेम तमारू जूनू स्वरूप, स्वांग अने अभिचार प्रयोगनू मलिन ग्नान हवे आ ग्नान चक्षू खूल्या छे, तेथी विसारी देजो भगवान तमारू कल्यान करशे वर्णि त्याथी उठ्या पिबै के तेमने फरी प्रणाम करया तेमना चरणनी रज लई, आखे शरीरे चोपडी वर्णिये तेने अभैदान आप्यू हतु तेथी तेना सत्वनी संशुद्धी थाई नारायन ना स्वरूपना दर्शन थया वैश्णवी जीवन जीववानों आदेशापी वर्णी हवे जता रहा तेने लाग्यूं के वर्णी जेटला स्थूड भावे दूर जशे तेटला सुक्ष्म भावे मारा अंतर्मा द्रढ थशे वर्णी ने अनेकना कल्यान करवाना हता तेथी तेमने विशेश रोकावानू कही शकाई नहीं तेमनी मर्जी प्रमाने वर्तवा थीज तेमना सानिध्यनों अनुभव थाई वर्णी एक मास रही ने निकल्या तेमनी साथे सिद्धोनू वरुंदपन निकल्यू परन्तु हवे वर्णीने एकला पडवू हतु तेथी तेवोने पाछा मोकल्या आगण वसमी वाट हती अहीं थी एकदम दक्षीड मा आसामनो डुंगराल प्रदेश अने घाटा जंगलो वटावी जवानू हतु चता वर्णीनो संकल्प द्रड हतो प्रवासमा तेमने कठीनाईने गणकारी न हती देहना कस्टने पन गणियू न हतु तेमनो तो एककज उद्देश हतो संतोने सुखा आपवू दुष्टोनू परिवर्तन करवू का दमन करवू नवलखा परवतु पर श्री निलकंठ वर्णी त्यांथी चाली नीक्रया अने फरी दक्षिन दिशा तरफ प्रयान कर्यू तेमनू लक्ष हतु दक्षिन मा चटगाउं जिल्लामा नवलखो परवत आस्थाने पहुँचवानू मुश्केल हतु आजु बाजु गीच जंगलो हता अने रस्तो विकट हतो परन्तु युगो थी आ परवत उपर नव लाख योगियो पुर्षोत्तमनी प्रतिक्षा करता तप करता हता आ रस्ते जता जंगलमा प्रवेश्ता रस्ता उपर राजाय मुकेला चोकिया तो ए निलकंठ वर्णी ने अटकाव्या तेमने कहिँ जंगलमा हिंसक प्राणियोंनो भई छे मनुष्य थी त्यां जैशकाई तेवू न थी तेथी तो अमारा राजाय अहीं चोकि बेसारी छे निलकंठ वर्णी थम्भ्या धीरे थी तेमने कहिँ अमने जंगली प्राणियों कहीं करी शक्षे नहीं अमारे उतावल छे माटे अमने जवा देओ राजाना चोकिया तो विचार मा पड़ी गया निलकंठ वर्णी सामे तेमने द्रस्टी मांडी तेमनू शरीर तपथी कुरुष थेई गयू हतू छता तेमना अवाज मा तेमनी संकल्प शक्तिनू बढ़ हतू तेमनी आखों मा तेज हतू तेमने हाथ जोडी दिधा निलकंठ वर्णी तेमनी सामू हसया अभई हाथ करी आगण चाल्या ते जंगलमा निलकंठ वर्णी ये सवारे प्रवेश कर्यो नदियो वटावी वाघने चित्ताओना तोड़ा आवया हाथियो ना जुंडो आवया रानी पशुओ मलया अवधूतो मलया पन निलकंठ वर्णी ने तेमनू कोईनू काम नहतू तेतो द्रस्टी बांधी ने चाल्याज जता हता संध्या टाने तेओ परवत पासे पहुँचया आशाडी सम्वत अढ़ार सो त्रेपननी पोशी पूनमनी अजवाली रात हती चड़ता चड़ता तेमने ठेर ठेर सिद्धो अने तेमनी सन्मुख धगती धूनी देखावा लागी परवत उपरनी आ विचित्रता तेमने अलोकिक लागी निलकंठ महाप्रभु तेमनी बाजुमा थेईने चालवा लागया कोई कोईकने तेओ बोलावता पन तेओ कोई बोलता नहीं आ जोई निलकंठ वर्णी ने आश्चर्य थयू निलकंठ वर्णी उपर पहुँचया तेमने सिद्धोने सिद्धासन लगावी कास्ठनी मुर्तीनी पेठे स्थीर थेई बैठेला जोया आश्चर्य मै घटना मनुष्यनी बुद्धीने अकड लागे तेवी हती निलकंठ प्रभु पन तेमने ध्यानमा जोयू तो आ बधा आश्चर्यो आ पर्वतना जोय तेम तेमने जणायू एटलामा मुर्तीमान पर्वत तेमनी पासे आव्यो तेमना चरण कमणमा प्रणीपात करी तेने बे हाथ जोडी स्थूती करी हे प्रभु आप केवल मारे माटेज अहीं पधार्या छो आपने दर्शन्थी खरेकर हुँ धन्य धन्य बनी गयो छू तेवामा सिद्धोपन पुर्षोतमना आगमननी दिव्य प्रेरिणाथी जागरत थेई निलकंठ महाप्रभु पासे आव्यो लागया निलकंठ वर्णी आ बधाने आवता जोई आश्चर्य पाम्या पोतानीज मायामा पोते जाने अटवाया होई तेवू अगनान बतावता तेमने मुर्तिमान बनेला पर्वतने पूछू आपनी मायामने अकळ लागे छे आप कोण छो आबधा सिद्धो कोण छे आ अगनीकुंडो शामाटे छे नीलकंठ महा प्रभूना प्रश्णो साम्भली गिरी राज हस्या तेमने कहिँ आपनू अगनान अमने मोह उपजावे छे आप तो सर्वग्न छो छता पूछो छो एटले कहूं छू सर्व पर्वतोमा हूँ पुज्य छू अही नव लाख सिद्धो रहे छे आपना दर्शननी तिव्र जिग्नासा थी तेवो आजे युगो थी तप करी रहा छे आ बधो प्रताप तेमना तपनों छे तेमना आश्रम समक्षना कुंडो मा दिवसे पाणी होई छे रात्रे अगनी अगनी प्रग्टे एटले सिद्धपन प्रगटे दिवसे कोई ने काई पन देखाई नहीं अहीं मानवी थी आविशकातू न थी नर नाट्यनों पूरो भाव भजवता नीलकंठ वर्नी आ साम्बडी आश्चर्य थी माथू हलावा लागया तेमने कहिँ अहो तमों सव बहुं मोटा छो सिद्धोय कहिँ आपनी मोटाई ने समझवा माटे अमेया तप करिये छिए तेथी कदाच अमारामा काईक मोटाई देखाती हशे पन आपनी आगण तो अमेक शुद्र छिए नीलकंठ वर्नीय तेमनों भाव जोयो भक्ती जोई परमात्माने पामवानी अभिपसा जोई तेमने तरतज नव लाख स्वरूप धारन करया एक एक स्वरूपे एक एक सिद्धने मणया तेमना मनोरत पूरा करया पछी बधाज स्वरूपो पोतामा लीन करी पोते सिद्धो प्रत्य कहवा लागया योगमा सिद्धी तो छे पन सिद्धी मां विग्ण छे दासत्व भावती करेली भक्ती मां प्रभु प्रत्यनों प्रेम उदै थाई छे अने मोक्षिपन भक्ति थीज थाई छे नीलकंठ वर्णीना आ शब्दोनों मर्म सिद्धोने समझायो योग मां प्रगट प्रभुनों सम्बंध रहतो न थी अने प्रगट प्रभुना सम्बंध वगर योग सिद्धपन थतो न थी परन्तु आ योगियों ने आजे प्रभु कृपाथी तेमना योगनु फळ मली गयूं हवे आ सिद्धीने साचवी राखवा निलकंठ वर्णीनी मुर्तीना ध्यानमाज रत रहवानों तेमने निश्चय करी लिधो निलकंठ वर्णीना शब्दों मा आ मर्महतो जेमना संबंधेज अग्नान नाश पामे ते संबंधने पामीने आ सिद्धो निलकंठ वर्णीना शब्दोनु रहस्य कैम न समझी शके प्राणने शट चक्रों मा भमाववा करता पण चित्तने आदिव्य मुर्तीमा जोडी देवूं तेमने वधू स्रेस्थ लागियू निलकंठ वर्णी ये तेमने सवने पोताना स्वरूपनु ग्नान अने संबंध करावी तेमनों मोह विदार्यो पोते जे कार्य माटे अहीं आव्या हता ते थयू नव लाख योगियोंनों मोक्ष कर्यो त्रण दिवस रही निलकंठ वर्णी त्याथी चाली निकड़्या निलकंठ वर्णी उत्तरमा रामकोट तरफ जवाला गया त्या जवानी तेमनी इच्छा हती कारण के त्याना लोको संतोने खूब पूजे छे, घेर घेर जमाडे छे अने तेमनी प्रसादी ले छे परतु एमां संतोनू अधह पतन छे एवू निलकंठ वर्णी ने देखायू अत्यंत मान ए मोक्ष मार्गमा विघ्ण रूप छे नीलकंट वर्णिये त्यां जवानों विचार मांडी वाल्यो अने बालवा कुंड तरफ चाल्या बालवा कुंड तरफ सिता कुंड थी चार माईल दूर आ बालवा कुंड आवेलो छे तेने वाडव कुंड पन कहे छे कुंडनू नामज अर्थ सूचक छे त्याना जड़ने अगनीनो संबंध हतो एटले कुंडना जड़मा अगनी वायूथी प्रगट रहे छे पासेना खड़को माथी पन अगनी निकल्याज करे छे निलकंठ महाप्रभू अहीं त्रण दिवस रह्या अगनीनी जड़ा समान गरम कुंडमा रोज स्नान करता यात्री को आश्चर्य वत आजोई रहता पंदर सोल वर्षना बालकनिया सिद्धी जोई तेमने आश्चर्य थतुं परन्तु निलकंठ वर्णीने काई एवी सिद्धी देखाडवी नहती तेमने तो कुंडना पाणीने प्रसादी भूत करी तेने तिर्थत्व आपूं हतु अहीं त्रण दिवस रहीने निलकंठ वर्णी निकल्या बंग देशनों त्याग करी गवड देशमा नदिया नवद्वीप शांतीपूर्थ हैने गंगा सागर तिर्थमा पहुँचया गंगा सागर तिर्थमा गंगा अने सागर नो जियां संगम थाई छे तेस थड़ने गंगा सागर तिर्थ कहवाई छे वर्णी महाप्रभु अहीं पधार्या अने संगम मा स्नान कर्यू अहीं त्रण दिवस रह्या मकर संक्रांती ना मेडामा आवेला यात्रीकों ने दर्शन नो लावापयो पन कोई आ विभूती ने उडखी शक्या नहीं सव सागरस्नान, श्राध्ध, पिंडदान वगेरे क्रियामा मग्नहता धर्मने केवड क्रिया माननार अग्नानी जनोनो और्तो करया सिवाई निलकंठ वर्णी त्रीजेदिव से त्यांथी होडीमा बैसी सागर द्वीपमा अवेला सुन्दर्वनमा कपिला श्रम पधार्या सांखेने बुद्धी पन कही छे, बुद्धी सतेज होई, सात्विक होई, तो ते जगतना विशयो मा आसक्त नो थाई, पर्मात्मा म स्थिर थाई, आ अमुल्य भेटना दाता भगवान कपिल देवे, आस थड़े घणा वर्षो सुधी तप करी होंतू, हजू पन घणा भा देखाई जे, द्रस्टी मा जगत होई, तो जगत सिवाई भगवाननू अस्तित्वज मनातू न थी, निलकंट महाप्रभू अहीं पधार्या, अने कपिल मुनीना आनंदनो पार न रहो, सर्व अवतारोंनू मूल एवा पर्मात्मा निलकंट वर्णी स्वरूपे पधार्य पोताने दर्शन दिधा, एटले कपिल मुनीने लाग्यूं, के आजे तपनो अवधी आवी गयो, तेमने एवाते पन संतोष थयो, के मारू रचेलू सांख्य शास्त्र जगतना मुमुक्षुओने आ पर्मात्माज साची रिते समझाओ शे, तेमने निलकंट वर्णीनी तमारा विचारो प्रमाने प्रवर्ताविश, कपिल मुनीने आनन्द थयो, निलकंट पासे थी उठी ने, तेमना मंदिर मां सिध्धासने बिराजली श्वेत स्वरूप मुर्ती मां ते समाई गया, वर्णी राट ने आ एकांत स्थान गमी गयो, अहीं मंदिर मांज पोते पोताना स्वरूपना ध्यान मां मगन बनी गया, साथ दिवस सुधी अखंड ध्यानस्थ स्थिती मां बैसी रहा, दर्शन आवनार यात्रिकों ने आध्यानस्थ योगिनी स्थिती अलोगिक लागी, तेमने ब्रांती पन थती, के साक्षात कपिल मुनीतो आध्यानस्थ नीलकंठ वर्णी स्व स्वरूपमा स्थीत हता। अधर्मनों नाश करवा वर्णींद्रने प्रार्थना करी। पोते एक मास रह्या। अहीनु कार्य समाप्त थाय। एटले मुमुक्षुओनों साध साम्भली तेमने आगल प्रयान करिय। जयराम दास ने नीलकंठ वर्णीनों संबंध थाई छे। वर्णी महाप्रभु आगल चालया अने घंगोर जाडीनी घटा वितावी। सवार मा एक गाम आविय। त्या विश्राम करवानों विचार करेओ। ते गाम मा एक वैरागी गुरुहस्था श्रमना त्याग वाळों बावो हतो। अने बीजो संजोगी गुरुहस्था श्रम वाळों हतो। अहीं जे त्यागीनू मंदिर हतो। त्या निलकंठ वर्णी आविया। त्यागी बावाये तेमनू स्वरुप जोय। तप थी शरीर क्रुष हतो। छता तेमनी कांती अपुर्व हती। तेने वर्णी राजने कहिऊ। पधारो आ मंदिर मा उतारो करो। तेनो भाव जोई निलकंठ वर्णी मंदिर मा गया। मंदिर नो महंत तो निलकंठ वर्णी ने जोई ज रहो। निलकंठ वर्णी तेने अध्भूत लागया। निलकंठ वर्णी स्नान करी नित्य कर्मती परवारी पासे ठाकोर जी ने दंडवत करी सभामा पधारया। सभामा महंत जी राम निलकंठ वर्णी ये जोईूं के सभामा फक्त बे बाडावज बेठी हती निलकंठ वर्णी ने जोई महंत जी ये तेमने बेस्वा जग्या आपी पची धीरे थी निलकंठ वर्णी ये पूछिऊं आ कन्याओ कोण छे महंत ये कहिऊं अहीं बीजा एक संजोगी बावा छे तेमनी आबे पुत्रियो छे राम कथामा तेमने सारो रस छे एक पुत्र पण छे तेनु नाम जैराम दास छे ते पन साधू चरीत छे निलकंठ वर्णी ने आ वातमा रस पड़यो परन्तु ए जिगना सा छुपावी तेओ कथा सांभणवा लागया कथामा काईक कठीन शब्दो आव्या एटले कन्याओ प्रश्न पूछयो महंत जी आ काई समझायू नहीं महंत जी ने पन समझायू नहतू परन्तु अग्नाननो प्रकाश करे तो मोभानू मान जाय तेथी तेने गमेतेम अर्थ करी समझावी दिधू निलकंठ वर्णी आ सामड़ी हस्या कन्याए निलकंठ वर्णी सामू जोयू पन तेमनी द्रस्टी नीची हती कन्या समझी गई के महंत जी आडू अवणू समझावी दिधू छे एटलामा निलकंठ वर्णी ये कहूं महंत जी आपनी आगना होय तो हूं समझावू महंत जी ने परिस्थिती मूंजवन भरी लागी छता तेमने सरणता थी कहूं भले आप समझाओ निलकंठ वर्णी ये कथा मा आवेला शब्दोना आर्थ सुन्दर रिते समझाव्या महंत जी ने पन ते सामड़ी आनेंद थेओ बन्ने कन्याओ निलकंठ नी दिव्य प्रतीभा अने विद्वता थी मुग्ध थेई गई अब बन्ने पुत्रियों ये तेमना माता पिताने वाद करी के मंदिर मा एक वर्णी आव्या छे शरीर एकदम क्रुष छे छता सुर्यने शर्मावे तेवी कांती छे मस्तक उपर जटानों मुगट धारन करेो छे एटले साक्षात शिवजी जेवा देखाई छे आखों मा अमी छे तेमा रामनी करुणा सभर भरी होई तेम जणाई छे वाणी मयूर ना मुखमाथी मलहार ना स्वर्जिवी गंभीर अने आहलादक छे ग्नाननू तो जाने मुर्तिमान स्वरूप छे शब्दों मा समायल अर्थ ने छूटा करी ने स्पस्ट समझावे छे द्रस्टी मांडी ने कोई नी सामू जोता नथी अमने तो लागे छे के साक्षात परमातमाज पधार्या छे पुत्रीनी वानी साम्बली माता पिताने पन कुतुहल थायू ग्रोहस्था श्रमी छता प्रभु भक्तिमा रत रहता बाबाजी ने निलकंठ वर्णीना दर्शन नी तालावेली लागी तेनू पोतानू पन आगवूं कुरुष्ण मंदिर हतू तेने थायूं आ वर्णीने हूं मारा मंदिर मा तेड़ी लावूं तेज सांजे ते बावो निलकंठ वर्णीने पोताना मंदिरे तेड़ी लाववा गयो तेने निलकंठ वर्णीना दर्शन करया पुत्रियोय वर्णवय हता तेवा साक्षात जोया तरतज पगे पड़ी गयो तेने हाच जोडी निलकंठ वर्णी नी स्तूती करता कहिऊं महराज मारा मंदीरे पधारो निलकंठ वर्णी ये कहिऊं अहिना महंत जी जो रजा आपे तो आविये ते बावो महंत जी पासे गयो हाच जोडी खुब कर गरेो तेनों भाव जोई महंत जीए कहिऊं भले तेमने लई जाओ पन तेमने साचव जो संजोगी बावाना कृष्ण मंदीरे निलकंठ हाव्या अबावाजीने निलकंठ वर्णी माटे अपुर्व प्रेम प्रगट थयो हतो तेमनी सेवा मा तेमने पोताना पुत्र जैराम दास ने राख्यो जैराम दास सत्व गुणी अने संसकारी हतो निलकंठ वर्णीनी ते श्रद्धा पुर्वक सेवा करवा लागयो रोज सरोवर मा थता कमणना फोल ते लई आवतो अने निलकंट वर्णीने प्रेम्थी आपतो तेना माता पिता पण निलकंट वर्णीनी सेवा मा ततपर रहता निलकंट वर्णीनी सेवा मली तेथी पोताना अहो भाग्य मानता तेमनी आविश रद्धा अने भक्ति थी प्रसन्न थै एक रात्रे कथा प्रसंगे निलकंठ वर्णिये पोतानु अध्भुत अईश्वर्य बताव्यूं। तेमना शरीर माथी शीतल अने शांत तेज निकलियू। जैरामदास अने तेना माता पिता आ तेज जोई पोताना स्वरुपनु भान भुली गया। स्वनो भाव भुल्या के तरतज ते तेज माँ श्री हरीनी दिव्य मुर्टीना दर्शन तेमन थया। गदगध थैई बाश्प कंठे स्थूती करता तेमने ते समग्र तेज पाचु निलकंठ नी मुर्टीमा लीन थतु जोईू। दिव्य तेज मां जोएली श्री हरी नी मुर्ती अने पोतानी प्रत्यक्ष बिराजेली नीलकंठ वर्णी नी मुर्ती तेमने सर्खी लागी। तेमने निश्चय थाई गयो के श्री हरी स्वयम आ नीलकंठ स्वरूपे आजे प्रुथ्वी उपर प्रगट थया छे। श्री हरी ना दिव्य स्वरूपना आजे तेमने प्रत्यक्ष दर्शन थया तेथी तेओ क्रुत क्रुत्य थाई गया। आँख माथी हर्शन आसू पडवाला गया। स्तुतीना शब्दो माटे वानी वामनी बनी गई। केटली वार निलकंठ वर्णी समक्ष एकाग्र द्रस्टी थी तेओ जोई रहा। छेवटे तेमना चरण कमणमा प्रणिपात करी फक्त एटलू बोल्या। हे हरी अमे तमारा छिये। आ जैराम पन आपनों सेवक छे तेने स्विकार जो। जैराम दास तथा तेना माता पिताने हवे जीवनमा श्रीहरी नी अनेकानेक प्रकारे सेवा करवी एज एक ध्यय थेई थेई गयू। निलकंठ महा प्रभुने थाड धराव्या सिवाय ठाकोर जीने पन थाड धरावता नही। तेमने प्रतिती थेई गई हती के सिहासने बिराजेला ठाकोरजी तेज प्रत्यक्ष निलकंठ वर्नी छे। तेमने निलकंठ वर्नीनी क्रुपाथी दिव्य द्रस्टी प्राप्त थेगई हती। एक दिवस निलकंट वर्णिये जैराम दास ने पूछियू, जैराम तुँ आ कमड काकडी रोज क्या थी लावे छे। एक दिवस निलकंट महाप्रभू, जैराम दास ने क्रश्ण तंबोडी ते सरोवरे आवया, सरोवर्नी शोब जोई निलकंट वर्णिये आननद थयो, तेमा खिलेला कमडो तेमने जोया, त्यां तेमने द्रस्टी स्थीर थेई गई, तेमने कमडमा लक्ष्मी जी जोया, तेम अमारी मुर्तिनी पन प्रतिस्ठा हुं करीश तमे भगवाननी शक्ती छो एटले तमारो पन आदर करवो जोई है परन्तु तमारा आदर मा जो लोको नारायन ने भूल शे तो तमे लोको ने शाप रूप बन्शो निलकंठ वर्णी ने आप्रमाने कमळो तरफ स्थीर द्रस् पची कहिऊं प्रभू सांज थवा आवी छे घर तरफ जैशूं निलकंठ हजु विचार मा हता तेमने त्या एक होडी जोई तेमने जैरामने कहिऊं जैराम आपने थोडो समय नवका विहार करीने पची घेर जैए जैरामे अनिच्छा छता हा कही त्रने जणा नवकामा ब कमडो बिडावा लागया रात पड़ती हती जैरामे निलकंठ वर्णी ने कहिऊं प्रभू हवे पाचा वड़ी शूं फक्त सामे किनारे जैए निलकंठ वर्णी ये कहिऊं जैराम अने क्रश्न तमबोली बन्ने नी छाती हवे धड़कवा लागी परन्तु निलकंठ नी मर्जी तेओ लोपी शक्या नहीं सामे किनारे होडी पहुँची अने निलकंठ वर्णी तरतज होडी माथी किनारा उपर कुदी पड़या जैरामने ध्रासको पड़े तेने तरतज बूम मारी महा प्रभू त्या हवे नथी जवू आगल तो विकराल प्राणियों थी भ भरपूर घोर जंगल छे परन्तु निलकंठ वर्णीये तो काई साम्बडियू नहीं अन्धारू जामतू हतू तमरा बोलता हता अने निलकंठ वर्णी आगल चालता हता जैराम दासने तेनी माताना वचन याद आव्या वर्णी थी कदी छूटो न पड़ीश ते न छूट के अने धड़कते हैये निलकंठ वर्णी नी पाचल जवा लागयो क्रश्न तमबोली पन साथे गयो निलकंठ वर्णी नी चालवानी गतीने कोई पहुचे तेम नहतू अन्धा रामा पन जाने प्रकाश पत्रायो होई तेम तेमना डगलास थीर पड़ता हता जैराम ने क्र रीच भहंकर त्राड पाडी ने तेमना उपर धसी आवियो तेमना थी बूम मराई गई निलकंठ निलकंठ वर्णी ये पाचल जोयो तेमनी आखोमा प्रकाश हतो तेमने रीच ने जैराम दास तथा क्रश्न तमबोली पासे उभेलो जोयो तेओ बनने बीक थी ध्रूजव पाला गया निलकंठ वर्णी ये तेमने कहिँ तमे बीशो नहीं रीच तमने हेरान नहीं करे अरे शूँ बीशो नहीं आ काल मुखो हमना पकडीने चीरी नाक्षे तोई कहो छो के बीशो नहीं जैराम थी बुलाई गयो ते जाड उपर चडवाना प्रयतनों करतो हतो तो त गर्वु मुश्केल छे जाडने ओथे लपायो त्या रीच तेना नसकोरा फुलावी गरम श्वास काड़ी तेनी नजीक आवतो होई तेम तेने लाग्यू ते असहाई बनी गयो एटलामा क्रश्न तमबोली तेने अथड़ायो ते गभरायो तेने लाग्यूं के नक्की री अचे अहीं मौत आवीने सामे उभू छे निलकंठ वर्णी पासेज हता ते आ बधो ताल जोता हता तेमनो एक आथ रीच उपर फरतो हतो तेमने दीमे थी कहिऊं जैराम गभराईश नहीं रीच तो मारी पासे उभू छे एटलू कहिने तेमने जैरामना शरीर उपर हाथ फ परश थी जैरामनू धबक्तु हैयू शान्त थयू तेने अंधारामा पन देखायू के रीच निलकंठ वर्णी ना पगमा बेसी गयू हतू निलकंठ वर्णी ये जैरामनो हाथ पकड़ी तेने खेंचयो साथे क्रश्न तंबोली पन खेंचायो बन्ने आ कउतुक जोयू नि अने जैराम तथा क्रश्न तंबोली ना जीव मा जीव आवयो पची तेओ त्यां थी पाचा फर्या जैरामने क्रश्न तंबोली निलकंठ वर्णी नी बन्ने बाजू तेमना हाथ पकड़ी ने चालता हता जैरामने निलकंठ वर्णी ने पोच्यू प्रभू ए रीच ने मल दवाज तमें आव्या हता, एकोन हतो, निलकंठ वर्णिय कहिऊं, ते जाम्बुवान हतो, क्रश्णना समयमा तेने क्रश्णनी सेवा करेली, पन नीश संशय थयो नो हतो, आजे तेने अमारो योग थेई गव, आजे तेनु कल्यान थेई गव, एटलू कही पछी तेमने जैराम, अमारी कोई क्रिया हेतू वगर नी होती न थी, अहीं आववामा पन तेने मडवानू ज प्रयोजन हतू, कपिला श्रम थी अमें सीधा जगन्नात पूरी जवाना हता, पन तने संसकारी अने मोक्ष भागी जानी, आग आममा अमें आव्या, अमें केवल पन ज्यांजया मोमुक्षुओ होई, त्यां फर्ता फर्ता तेमनू कल्यान करवा पन जईये छिए, जैराम, आरीच हवे तेना देहनों त्याग करी देशे, मनुष्य रूपे सत्संग मां जन्म शे, अमारो तेने योग थशे, अने तेनू कल्यान थशे, जैराम दास तथा क्रश्न तंबोली निलकंठ वर्णी नी वानी सांभडीज रहा, जैराम दास ने आश्चर्य थयूं, छता अंतरमा बीक पन लागी, के रखे निलकंठ वर्णी विजा मोमुक्षुओने शोध्वा चाल्या जशे तो, तेने जोर थी निलकंठ वर्णी नों हाथ पकड़ियो निलकंठ वर्णी तेनों भाव समझी गया, ते मनमा हस्या के जैराम विचारों क्या जानतो हतो, के निलकंठ वर्णी कोई ना पकड़या पकड़ाई तेवा न हता, अने रोक्या रोकाई तेवा न हता, आ लोकना कोई बंधन थी, ते बंधाई तेवा न हता, तेमने प्रेम भक्तिनु बंधन खपतू हतू। ए जया हशे त्या निलकंठ वर्णी एक या बीजा स्वरूपे जरूर पहुंची जशे। मुक्षो मारी राह जोई रहा छे। मारू कार्यक्षेत्र पश्चिम माँ छे। अहीं थी हवे निकळवु जोई ए। तेज दिवसे मध्य रात्रे तेवो त्यांथी चाली निकळया।